IPL 2023 उक्षिन में अब कुछ ही दिनों का समय बाकी रहा गया है और इसके लिए सबी टीम्स ने अपनी त्यारियां शुरू करती है आज हम बात करेंगे कौन से हैं वो खिलाडी जिनको चैनली सूपर किंग्स इस साल कर सकती हैं टारगेट CSK के स्कोर्ड में अभी 18 प्लेयर्स हैं और उन्होंने 7 प्लेयर्स को इस साल रिलीज किया और CSK का रिमेनिंग परस है 20.75 क्रोड चलिए बात करते हैं कौन से हैं वो पांच खिलाडी जिनको इस साल चैनली सूपर किंग कर सकती है टारगेट नमबर पांच पर आते हैं हैरी ब्रूक हैरी ब्रूक का हाल ही में इंगलेंड के लिए काफी जबर्दस परदर्शन रहा है और उनका रिकोडेश ये पिचेज़ पर काफी शानदर है और इसके साथ ही जैनूरी में साउथ अफरी का T20 लीग में वे CSK की फ्रेंचाइजी जोहनेस बर्ग के लिए खेलेंगे तो ये नुमान लगाया जा सकते है कि चैने सूपर किंग्स उनके लिए भी इस साल जा सकती है नमबर चार पर आते हैं आईरलेंड के जोशुवा लिटल जोश लिटल का परदर्शन आईरलेंड के लिए और गरेलू करकेट में काफी शानदार रहा है इसके साथ ही वे IPL में चैने सूपर किंग्स के लिए नेट बोलर भी रह चुके हैं तो हम ये उमीद कर सकते हैं कि चैने सूपर किंग्स इस साल उनके लिए भी बोली लगाएंगी नमबर तीन पे आते हैं वेस्टर डीच के निकलस पुरन निकलस पुरन का परदर्शन IPL और हाल ही में कुछ ज़्यादा खास नहीं रहा है लेकिन फिर भी हम उमीद कर सकते हैं कि काफी फ्रेंचाइजी उनके लिए जाएंगी पुरन के लिए पिछले वर्ष भी चैने सूपर किंग्स ने बोली लगाई थी लेकिन वो उसमें जीत नहीं पाई थे CSK को नमबर 5 पे एक अग्रेसिव बल्लेवाच की जरूरत है तो हम उमीद कर सकते हैं कि चैने सूपर किंग्स उनके लिए इस साल भी बोली लगाएंगी नमबर 2 पे आते हैं मायंक अगरवाल मायंक अगरवाल को पिछले वर्ष पंजाब ने रिटेन किया था और वे उनके कप्तान भी थे पिछले वर्ष पंजाब का परदर्शन कुछ खास नहीं था और पंजाब ने इस साल उनको रिलीज कर दिया उमीद लगाई जारी है कि काफी फ्रेंचाइजी इस साल उनको अपनी टीम में चाहती है मायंक अगरवाल इस साल के मोस्ट एक्सपेंसिव इंडियन प्लेयर भी हो सकते हैं चैने सुपर किंग्स को एक अग्रेसिव ओपनर की जरूरत है तो हो सकता है वे मायंक के लिए बोली लगाई नमबर एक पे आते हैं सैम करन सैम करन हाल ही में हुई T20 वर्ल्ड कब में मैं अफ दे टूनामेट भी थे और फाइनल मैच में प्लेयर ओफ दे मैच भी थे चैने सुपर किंग्स का जो पहला टारगेट होगा गो होगा सैम करन सैम करन 2020 वर 2021 में CSK के लिए खेले थे और उनका परदर्शन CSK के लिए काफी शांदार था तो चैने सुपर किंग्स एक बार फिर से उमीद कर रही होगी सैम करन 2023 IPL में उनके लिए खेले आप हमें कॉमेट करके बताइए कि 2020 IPL में कौन से प्लेयर को आप CSK के जर्शी में देखना जाते हैं धन्यवाद